Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फाइव का लेक्चर नंबर फोर। ठीक है ना, हम लोग कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पढ़ रहे थे और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ड्रग यूज्ड इन atherosclerosis. हम सबको पता है atherosclerosis क्या होती है। फार्माकोथेरेप्यूटिक्स वाले चैप्टर में हम लोगों ने इसको डिटेल में पढ़ रखा है कि atherosclerosis क्या होता है। जो ब्लड वेसल्स होती है उनमें जो डिपोजिशन फैट का आ जाता है, that is atherosclerosis. Very simple है ना। फिर से चेक कर लें उसको, कौन सा चैप्टर, फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में जो लिपिडीमिया वाला, इसमें लिपिड्स वगैरह के बारे में डिटेल में हमने बात कर रखी है, वहां पे atherosclerosis को हमने डिटेल में समझा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने उसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। क्या डेफिनेशन है? Atherosclerosis is a disorder. ठीक है, क्या है ये? Disorder in which lipid deposits accumulate. जो लिपिड्स होते हैं, फैट होते हैं, उनके डिपॉजिट्स इकट्ठे होते हैं, एक्युमुलेट हो जाते हैं on the lining of the blood vessels. Blood vessels की जो परत होती है उसके ऊपर इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं। इवेंचुअली प्रोड्यूसिंग डीजनरेटिव चेंजेस, और आखिरकार, इवेंचुअली मतलब अंततः या आखिरकार डीजनरेटिव चेंजेस, डीजनरेटिव मतलब वहां की ब्लड वेसल्स को थोड़ा नुकसान पहुंचाना स्टार्ट कर देंगे। एंड ऑब्स्ट्रक्शन, वहां ब्लॉक करेंगे ऑफ ब्लड फ्लो, <coughs> जो ब्लड फ्लो है उसको ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे। Atherosclerosis is considered to be a major contributor in the development of heart disease. सबसे बड़ा रोल इसी का समझा जाता है, बीपी से भी ज्यादा, क्योंकि ये जब बढ़ता है तो बीपी भी बढ़ जाता है। ठीक है, कहीं ना कहीं इसका रोल समझा जाता है। फिर क्या है, for detail see chapter two A of pharmacotherapeutics. ठीक है, उनमें किसी एक में मैंने इसको यहाँ डिस्कस किया हुआ है। तो ये बातें मैं इसलिए बोल देता हूँ कि वहां चले जाओगे तो और डिटेलिंग मिल जाएगी कि क्या होता है, कैसे होता है, और फिर यहाँ पे तुमको अरे यार ये होता है, दवाइयां तो याद करनी है, याद कर लोगे। फिर जब टॉपिक का दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठा रहेगा तो फिर चीजें याद करना आसान रहती हैं। क्लासिफिकेशन, अब हम लोग को पता है H M G C O coenzyme A, ठीक है, H M G coenzyme A reductase inhibitor, ये कहीं ना कहीं कोलेस्ट्रॉल का जो फॉर्मेशन रहता है उसमें हेल्प करता है ये वाला एंजाइम, तो इसको ही क्या करेगा, रिडक्टेस, इसको रोक देगा। Then lipoprotein lipase activator, lipase को एक्टिवेट करेगा जो लिपिड को तोड़ेगा। ठीक है, स्टीरॉल एब्जॉर्प्शन इनहिबिटर, स्टीरॉल जो फैट में कंट्रीब्यूट करता है उसको एब्जॉर्प्शन को रोक देगा। ठीक है, बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट, अब बाइल एसिड को जो क्या करेगा, सिक्वेस्ट्रेंट, ठीक है ना, तो बाइल एसिड का यहाँ पे रोल रहता है, देखेंगे अभी हम आगे। And lipolysis and triglyceride synthesis inhibitor, जो लाइपोलिसिस को तोड़ते हैं और ट्राइग्लिसराइड को जो बनाते हैं उनको रोकने वाले। ठीक है, अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन में देखो जो हमारी हेडिंग्स थी, H M G coenzyme A, lipoprotein lipase activator, sterol absorption inhibitor, bile acid sequestrant और लाइपोलिसिस ट्राइग्लिसराइड सिंथेसिस इनहिबिटर, इनको ही लेकर के इनका एक एक एक्शन मैंने डिस्क्राइब कर दिया एक एक लाइन में, जो कि हमारे फार्माकोलॉजिकल एक्शन में आ जाएगा। Conversion of three hydroxy Three methyl glutaryl coenzyme A, H M G coenzyme A, full form very important, आने की बहुत ज्यादा संभावना, याद कर लेंगे। टू मीवेलोनोएट, होता क्या है, जो एच एम जी कोएंजाइम ए होता है ये कन्वर्ट हो जाता है मीव, मीवालोनेट, ठीक है। जब इसमें कन्वर्ट हो जाता है, ये जो कन्वर्जन हो रहा है इसका, इसमें एच एम जी का इसमें जो कन्वर्जन हो रहा है, ये जो होता है rate limiting step in cholesterol synthesis. Cholesterol के बनने में ये रेट लिमिटिंग स्टेप होता है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना, कोलेस्ट्रॉल बनने में। थेरेपेटिक डोजेस रिड्यूस, ठीक है, सी एच का मतलब कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस बाय 20 से 50%। जो हम डोज देते हैं इसकी एच एम जी कोएंजाइम इनहिबिटर वाली, उसमें 20 से 25%, 50% तक कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस क्या होती है, रुक जाती है। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं नाउ। तो कोएंजाइम का फार्माकोलॉजिकल एक्शन समझ में आ गया। Lipoprotein lipase activator, lipase activator, it increases VDL, VLDL, VLDL मेरे ख्याल से अब बहुत अच्छे से क्लियर होगा, है नहीं, है ना, वेरी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, बहुत डिटेल में पढ़ रखा हम लोगों ने फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में इसको। VLDL clearance by stimulating vascular endothelial cell lipoprotein lipase activity. जो वस्कुलर एंडोथेलियल होते हैं, जो ब्लड वेसल के एंडोथेलियल होते हैं, वहां पर लाइपेस की एक्टिविटी, जो लाइपेस लिपिड को खाएंगे एंजाइम, लाइपेस क्या है, एंजाइम, लाइपेज ए एस सी लग गया तो एंजाइम होते हैं, जो लिपिड को खाएंगे एंजाइम, उनकी एक्टिविटी को बढ़ा देते हैं ये। Ezetimibe inhibits intestinal and biliary, biliary cholesterol absorption, जो एजिटीमाइब है, अब एजिटीमाइब मैंने यहां क्यों ले लिया, ओके, स्टीरॉल एब्जॉर्प्शन इनहिबिटर में डायरेक्ट मैंने क्या ले लिया, ड्रग ले लिया, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं कि इंटेस्टाइनल और बिलियरी कोलेस्ट्रॉल एब्जॉर्प्शन है ना, जो हमारा बिलियरी डक्ट है अपनी, बिली-, जो अपने बिलियरी है वहां पर, और जो इंटेस्टाइनल है वहां पर कोलेस्ट्रॉल के एब्जॉर्प्शन को रोक देंगे ये, ठीक है। बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट, अब देखो समझ लो इसको, excretion is increased up to tenfold when cholestyramine is given, resulting in the enhanced conversion of cholesterol to bile acid in the liver, ठीक है ना। तो बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट क्या हो गया, कोलेस्ट्रॉल को बहुत ज्यादा मात्रा में बाइल में कन्वर्ट कर दे रहा है ये। Lipolysis and triglyceride synthesis inhibitor, niacin act to decrease level of very low density lipoprotein and low density lipoprotein, ठीक है ना। जो नियासिन होगा वो जो लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन या वेरी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन होगा उनके लेवल को क्या करेगा, डिक्रीज करता है, while increasing levels of high density lipoprotein. ये इनका काम है। तो सबके कहीं ना कहीं फार्माकोलॉजिकल एक्शन बॉडी में जाकर के क्या काम कर रहे हैं वो हमको समझ में आ रहे हैं। यहाँ पर एक एक लाइन में इनके एक्शंस हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमको इनके एक्शन ही लिखने पड़ेंगे, क्योंकि एज इट इज कोई हमारी बॉडी पे इनका विशेष इफेक्ट वैसा नहीं आता है, क्योंकि ये जाकर के हमारी बॉडी के लिपिड्स वगैरह पे एक्ट कर रहे हैं, ठीक है। आगे आते हैं, डोज हमेशा की तरह जो बताता हूं मैं, जो तुमको पसंद हो वही हम याद करेंगे, और खास करके वो याद करेंगे जो हमारी फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में दे रखा हो, ठीक है। अगर वहां पे चैप्टर मौजूद है तो, अगर ये चैप्टर वहां मौजूद नहीं है तो हम लोग, ठीक है, फिर हम बता देता हूं, जैसे कि लोवास्टैटिन है, सिम्वास्टैटिन है, अटोरवास्टैटिन, इसको मार्क कर लेंगे अच्छे से, अटोरवास्टैटिन को, रसुवास्टैटिन इसको मार्क कर लेंगे अच्छे से, देन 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 फिनोफाइब्रेट इसको मार्क कर लेंगे अच्छे से, ठीक है, निकोटिनिक एसिड इसको मार्क कर लेंगे अच्छे से। क्लियर है? ये तीन चार एक ये इकलौता ही है तो इसको मार्क कर लेंगे। यानी कि मैंने जो हमेशा बताता हूं याद करने का तरीका क्या रहता है, है ना, सब में से एक एक याद करेंगे। जैसे यहाँ पर हमारे पास अटोरवास्टैटिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, या फिनोफाइब्रेट, इसमें तो ये इकलौता ही है, कोलिस्टायरामाइन और निकोटोनिक एसिड, ठीक है ना, एक एक याद करेंगे, इनके डोज याद कर लेंगे। इंडिकेशन, तो इंडिकेशन तो पता ही है हमको, है ना, लिपिड्स बढ़ रहा है हमारी बॉडी में जिसकी वजह से atherosclerosis हो रही है। Use to reduce high level of lipid fat and lipoprotein fat with protein in the blood, ठीक है ना। लाइपोप्रोटीन <coughs> डिटेल में पढ़ चुके हैं हम लोग, कहां, फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में। तो फिर बता रहा हूं, बहुत सारे टर्म्स जो हम वहां पढ़ चुके हैं तो यहाँ पे काम आ रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम सीधा हम टू द पॉइंट टॉपिक पर ही चल रहे हैं, यहाँ हम डिटेलिंग नहीं करेंगे। कॉन्ट्राइंडिकेशन, लिवर डिजीज है, गॉल ब्लैडर डिजीज है, सीवियर क्रोनिक किडनी डिजीज है, ये तो देखो मैं फिर बताता हूँ, एक हाइपर सेंसिटिविटी ऐड कर देना, प्रेगनेंसी लैक्टेशन ऐड कर देना, किडनी डिजीज, किडनी क्योंकि फिल्टर का काम कौन करती है, किडनी करती है ना, तो कहीं ना कहीं किडनी अपना रोल प्ले करती है, लिवर भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करता है, तो यहाँ पे liver disease, gall bladder disease, kidney disease, hyper sensitivity और प्रेगनेंसी लैक्टेशन, इन केसेस में हमको दवाइयों को बड़ा ध्यान से देना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये था अपना था एक छोटू सा चैप्टर, ठीक है, छोटा सा लेक्चर, नॉट चैप्टर, तो खास याद नहीं रखना है। फिर बता रहा हूँ फार्माथेरेप्यूटिक वाला चैप्टर पढ़ लिया होगा तो ये चैप्टर बड़े ही अच्छे से समझ में लेक्चर आ रहे होंगे और मजा आ रहा होगा, ठीक है। पीछे सारा डिस्क्रिप्शन दे रखा है कि मेरा नंबर है, कोई डाउट आता है तो नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है हर लेक्चर का यूट्यूब में, ठीक है ना। ये अपना mind nurture ऐप है जहां पे तमाम चीजें आपको मिलने वाली हैं एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, और ये उसका कॉस्ट है, बहुत ही लो कॉस्ट रखा हुआ है, तो आप लोग इसको ले सकते हैं और फायदा उठा सकते हैं। और सबसे जरूरी बात, रिवाइज करना है, पढ़ना है, रिवीजन तो जरूर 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 करना है। All the best.